Hello students, good morning. कैसे हैं सब? I am good and hope that all of you are absolutely fine. तो लास्ट लेक्चर्स में हमने डायमेंशन के part one, part two, part three perform कर लिए थे। आज की क्लास में हम पार्ट फोर कंप्लीट करेंगे और आज हम डायमेंशन जो मैकेनिकल कैटेगरी के डायमेंशंस हैं उनको हम कंप्लीट कर लेंगे। तो स्टार्ट करते हैं स्पेसिफिक ग्रेविटी से। उससे पहले अभी हमें, जैसा कि हम हर लेक्चर में स्टार्टिंग में करते आए हैं डायमेंशन के लिए, आपको जो चार डायमेंशन याद रहनी चाहिए वो है एक तो वेलोसिटी की। तो वेलोसिटी की डायमेंशन क्या होती है आपको याद रखनी है L T minus one. Okay, अब आपको एसेलरेशन की डायमेंशन याद रखनी है एल टी माइनस टू। आपको फोर्स की डायमेंशन याद रखनी है M one L one T minus two. ठीक है, ये होगी फोर्स की। और एक आपको एनर्जी और वर्क की डायमेंशन याद रखनी है, वो है M one L two T minus two. तो ये डायमेंशन आपको याद करके चलनी है, जो भी हम लेक्चर, तीन लेक्चर से यही बात कर रहे हैं। तो सबसे फर्स्ट डायमेंशन हम पढ़ते हैं आज की स्पेसिफिक ग्रेविटी। तो स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या होती है, ये देखिए। स्पेसिफिक ग्रेविटी में हम किसी ऑब्जेक्ट की डेंसिटी को वाटर की डेंसिटी से कंपेयर करते हैं। तो किसी भी ऑब्जेक्ट की डेंसिटी को 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर वाटर की डेंसिटी से अगर हम कंपेयर करते हैं तो इन दोनों का रेशो कहलाता है स्पेसिफिक ग्रेविटी, या इसको स्पेसिफिक डेंसिटी भी कहते हैं। तो स्पेसिफिक ग्रेविटी की जगह आप स्पेसिफिक डेंसिटी भी लिख लेना। यहाँ पर थोड़ा सा करेक्शन कर लेना, यहाँ पर आपको करना है density of water at 4 degree centigrade. तो किसी भी ऑब्जेक्ट की डेंसिटी को वाटर की डेंसिटी से अगर हम कंपेयर करते हैं तो वो होती है स्पेसिफिक ग्रेविटी या स्पेसिफिक डेंसिटी। अब आपको पता है डेंसिटी की जो यूनिट होती है वो होती है केजी पर मीटर क्यूब। तो ये देखिए डेंसिटी है और इसकी यूनिट है, यहाँ पर लिखता हूँ मैं केजी पर मीटर क्यूब। और यहाँ भी आप देखिए डेंसिटी है और इसकी यूनिट हो जाएगी, ये डेंसिटी है तो इसकी यूनिट हो जाएगी केजी अपॉन मीटर क्यूब, वो चला जाएगा ऊपर इन्वर्स में। केजी से KG cancel out, metre cube से मीटर क्यूब कैंसिल आउट, क्योंकि ऊपर भी डेंसिटी है नीचे भी डेंसिटी है, तो ऊपर भी यूनिट होगी केजी पर मीटर क्यूब और नीचे भी यूनिट होगी KG per metre cube, both are cancel. और यहाँ पर अगर यूनिट नहीं है तो डायमेंशन भी नहीं होगी, क्योंकि डेंसिटी की डायमेंशन होती है एम एल माइनस थ्री, क्योंकि देखो डेंसिटी क्या होगी, केजी का मास और मीटर क्यूब का एल थ्री, फिर से केजी का मास और मीटर क्यूब का एल थ्री, तो ये भी आपस में कैंसिल आउट हो गए और यहाँ बची है no unit, M zero L zero T zero. Clear हुआ आपको ये? तो स्पेसिफिक ग्रेविटी की कोई यूनिट नहीं होती, it means specific gravity is unitless and dimensionless. Next हम देखते हैं क्वांटिटी सरफेस टेंशन।
Surface tension I think हमने पहले देखा है, लेकिन फिर से देख लीजिए। ये जो डायमेंशन वो है जो हमने, जो मुझे लगा कि अभी भी और मैकेनिकल डायमेंशन बची हैं जो हमने लास्ट लेक्चर में कवर नहीं की, तो यहाँ मैंने बता दिया ताकि हम आगे जब न्यूमेरिकल करें तब हमें किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं आए। तो देखिए सरफेस टेंशन क्या होता है, हम ये हम पढ़ेंगे फ्लूइड डायनेमिक्स में, फ्लूइड मैकेनिक्स में। जब हम लिक्विड के फ्लो को पढ़ेंगे, हम लिक्विड एट रेस्ट पढ़ेंगे, हम लिक्विड एट मोशन पढ़ेंगे, ठीक है। तो लिक्विड जब रेस्ट में रहता है तब उसके पास प्रॉपर्टी होती है सरफेस टेंशन की, ठीक है। तो ये इसका फॉर्मूला बनता है force per unit length, force per unit length. तो फोर्स का क्या बना यूनिट, न्यूटन, और लेंथ का यूनिट क्या बनी, मीटर। तो न्यूटन का डायमेंशन क्या होती है, M one L one T minus two, और मीटर की क्या होती है, एल वन। यहाँ से एल वन से एल वन हो जाएगा कैंसिल आउट, तो बन जाएगी dimension M one L zero T minus two. तो डायमेंशन आपको क्लियर होगी होगी। तो नेक्स्ट है थ्रस्ट। जब भी आ, हम देखते हैं रॉकेट के मोशन को, तो रॉकेट जैसे मान लो प्रोजेक्ट होता है तो नीचे की तरफ से उसकी गैस एमिट होती है और वो ऊपर की तरफ मूव करता है। तो रॉकेट पर जब ऊपर की तरफ फोर्स लगता है, रिएक्शन फोर्स ऑफ गैस लगता है, जब हम न्यूटन लॉ ऑफ मोशन पढ़ेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो रॉकेट पर जो ऊपर की तरफ जो फोर्स लगता है हम उसे बोलते हैं थ्रस्ट। क्या बोलते हैं? थ्रस्ट। अपवर्ड फोर्स को हम बोलते हैं थ्रस्ट। तो थ्रस्ट भी एक टाइप का फोर्स है, एक तरह का फोर्स है। तो थ्रस्ट एक फोर्स है और फोर्स की यूनिट होगी न्यूटन और डायमेंशन होगी M one L one T minus two. अब देखिए नेक्स्ट है टेंशन। जब भी हम रस्सी से, स्ट्रिंग से किसी चीज़ को बांध कर ऐसे खींचते हैं तो रस्सी में टेंशन आती है, या दो उंगलियों के बीच में मैं रस्सी बांध कर ऐसे खींच रहा हूँ तब भी रस्सी में टेंशन आती है। तो टेंशन भी एक तरह का फोर्स होता है और फोर्स की यूनिट न्यूटन और डायमेंशन हो जाएगी M one L one T minus two. Next है रेडियस ऑफ जायरेशन। ये हम देखेंगे अगर कोई सिस्टम रोटेट कर रहा है तो उस सिस्टम की जो रेडियस होती है उसको हम बोलते हैं रेडियस ऑफ जायरेशन। इसको हम एक्सप्लेन करेंगे जब हम रोटेशनल डायनेमिक्स पढ़ेंगे। अभी आप देख लीजिए कि रेडियस है, इसका मतलब लेंथ है या डिस्टेंस है, और डिस्टेंस की यूनिट होती है मीटर, और मीटर की होगी L one dimension, M zero L one, M zero L one T zero. यहाँ पर ये गलत हो गया है, ये देखो एल वन होगी डायमेंशन, तो हम इस कैसे लिख सकते हैं इसका डायमेंशन फॉर्मूला, ऐसे ब्रैकेट लगाएंगे, एम ज़ीरो एल वन है और टी ज़ीरो किसके लिए, रेडियस ऑफ जायरेशन के लिए। नेक्स्ट नेक्स्ट आती है वेलोसिटी ग्रेडियंट। देखिए जब भी नाम आता है ग्रेडियंट, मैंने आपको पहले ही बता रखा है, मुझे लगता है ग्रेडियंट का मतलब अपॉन में डिस्टेंस आ जाएगा या वो क्वांटिटी डिस्टेंस के साथ चेंज हो रही है। अगर वेलोसिटी डिस्टेंस के साथ चेंज हो रही है, जैसे यहाँ अगर इस डिस्टेंस पर अगर किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी, अ, 5 मीटर पर सेकेंड है और ऊपर आने पर 4 मीटर पर सेकेंड हो जाती है और यहाँ पर 3 मीटर पर सेकेंड हो जाती है, तो क्या हो रहा है, डिस्टेंसेस के साथ वेलोसिटी में चेंज आ रहा है, तभी हम वेलोसिटी ग्रेडियंट का कंसेप्ट आता है। तो वेलोसिटी ग्रेडियंट का मतलब होता है velocity upon length, pressure gradient pressure upon length, energy gradient energy upon length, ठीक है। Any gradient of physical quantity that physical quantity upon में लेंथ। क्लियर होगा आपको ये? ओके। तो वेलोसिटी ग्रेडियंट क्या होगा? वेलोसिटी अपॉन में length upon length upon distance. Velocity का आपको पता है एल टी माइनस वन और लेंथ का होता है एल, एल से एल हो जा-, हो जाएगा कैंसिल आउट, ये बन जाएगा टी माइनस वन। यहाँ पर वेलोसिटी का मीटर पर सेकेंड यूनिट देख लीजिए और डिस्टेंस की मीटर, मीटर से मीटर कैंसिल आउट बन जाएगी सेकेंड इनवर्स। ओके, नेक्स्ट है rate of flow. Rate of flow होता है जब भी कोई लिक्विड फ्लो करता है किसी पाइप से, तब लिक्विड के पास क्या होता है, वॉल्यूम पर सेकंड में, हर एक सेकंड में जितना वॉल्यूम बाहर निकल रहा है वो उसके, अ, फ्लो को इंडिकेट करता है कि फ्लो कितना है। तो रेट ऑफ फ्लो क्या होता है, volume per unit time. Rate of flow क्या होता है, volume per unit time. Volume का हो जाएगा मीटर क्यूब और अपॉन टाइम है तो सेकंड इनवर्स। क्लियर हुआ आपको ये? तो मीटर क्यूब का एल क्यूब अपॉन टाइम है तो उसके लिए T M zero L three T minus one. मुझे लगता है आपको अगर आपने तीन पार्ट डायमेंशन के पढ़े हैं तो आज के लेक्चर में आपको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल ईजी लगना चाहिए ये आपको आज का लेक्चर। ओके, तो प्रेशर ग्रेडियंट क्या होगा, प्रेशर अपॉन लेंथ। प्रेशर की यूनिट याद रखो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। प्रेशर का फॉर्मूला याद रखो फोर्स पर एरिया। तो प्रेशर की जगह मैं लिखूंगा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर अपॉन में लेंथ है तो मीटर, ये बन जाएगा न्यूटन पर मीटर क्यूब। न्यूटन की जगह M one L one T minus two and metre cube है तो एल क्यूब। ये एल क्यूब इन्वर्स होके बन जाएगा L minus three, L minus three and L one हो जाएगा एल माइनस टू। ये क्लियर हुआ सबको, M one L minus two T minus two. Okay, तो नेक्स्ट डायमेंशन है इंटेंसिटी ऑफ वेव। इंटेंसिटी क्या होती है? अ, किसी भी लाइट अगर किसी सरफेस पर एंटर हो रही है, किसी पर सरफेस पर इंसिडेंट हो रही है, तो वो जो एनर्जी है पर यूनिट एरिया और पर यूनिट टाइम में, मतलब समझ लो एक मीटर स्क्वायर पर जो लाइट इंसिडेंट हो रही है, उसकी एनर्जी इंसिडेंट हो रही है एक सेकंड में, वो उसकी इंटेंसिटी होती है। तो इंटेंसिटी क्या होती है? Energy per unit time per unit area is known as intensity. Energy per unit time per unit area. तो एनर्जी की यूनिट होती है जूल, टाइम की होती है सेकंड, और यहाँ पर मुझे सेकंड की जगह टाइम करना चाहिए, आप इसको चेंज करके करेक्ट कर लो, टाइम कर लो सेकंड की जगह, ठीक है। तो एनर्जी की यूनिट हो जाएगी जूल, टाइम की जगह हम लिख देंगे सेकंड, और एरिया की जगह हम लिख देंगे मीटर स्क्वायर। ओके, तो जूल की जगह हम लिखेंगे M one L two T minus two, second की जगह हम लिखेंगे टी वन, और मीटर स्क्वायर की जगह हम लिखेंगे एल टू, ठीक है। तो ये आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। एनर्जी की जगह एनर्जी की डायमेंशन लिखिए, टाइम की जगह टाइम की डायमेंशन लिखिए, और एरिया की जगह एल टू लिखिए। तो एल टू से एल टू कैंसिल हो जाएगा, ये टी इनवर्स हो जाएगा, ये हो जाएगा टी माइनस थ्री। तो M one L zero T minus three. Okay, next dimension है रेडिएशन प्रेशर। रेडिएशन प्रेशर होता है इंटेंसिटी अपॉन स्पीड। तो इंटेंसिटी की अभी हमने देखी डायमेंशन, ये देखिए इंटेंसिटी ऑफ वेव हमने पढ़ा, तो रेडिएशन प्रेशर होता है इंटेंसिटी अपॉन स्पीड। ये रेडिएशन प्रेशर हमारे तब आता है जब हम ट्वेल्थ के अंदर ऑप्टिक्स पार्ट पढ़ते हैं या ट्वेल्थ के अंदर मॉडर्न फिजिक्स पढ़ते हैं, वहाँ हमें रेडियन, रेडिएशन प्रेशर का कंसेप्ट पता लगेगा। अभी आप ये ध्यान रखो, रेडिएशन जो भी आ रही है, लाइट जो भी आ रही है, वो किसी सरफेस पर कितना प्रेशर लगाती है, तो उसका फॉर्मूला होता है रेडिएशन प्रेशर का intensity of wave upon speed of light. तो इंटेंसिटी ऑफ वेव आपने अभी देखी, इसका डायमेंशन आपने देखी M one L zero T minus three, ये देखिए M one L zero T minus three, okay, M one L zero T minus three हो गई dimension of intensity of wave. और स्पीड ऑफ लाइट की आपको पता है एल टी माइनस वन। तो सॉल्व करेंगे, ये एल वन का हो जाएगा इनवर्स, तो ये हो जाएगा एल माइनस वन, और टी इनवर्स ऊपर जाके हो जाएगा टी वन, ये बन जाएगी M one L minus one T minus two. Okay, अब इंटेंसिटी ऑफ वेव आपको पता है क्या होती है, energy per unit time per unit area. तो इसकी जगह लिखिए एनर्जी की जगह जूल, पर यूनिट टाइम मतलब सेकंड, एरिया मतलब मीटर स्क्वायर, और स्पीड ऑफ लाइट हो जाएगी मीटर पर सेकंड, सेकंड चला जाएगा इनवर्स में ऊपर, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा, इसको हम आगे भी सॉल्व कर सकते हैं। देखिए सेकंड से सेकंड क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट। देखिए इस, इसके बाद मैं ये स्टेप यहाँ कर रहा हूँ, जूल सेकंड से सेकंड हो जाएगा कैंसिल आउट, तो मेरे पास बच जाएगा नीचे मीटर क्यूब। अब मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर जूल की जगह क्या होता है, न्यूटन इंटू सेकंड यूनिट होती है, सॉरी जूल की जगह मैं लिखता हूँ न्यूटन इंटू मीटर, क्योंकि जूल होता है एनर्जी, वर्क बराबर फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, तो वर्क की होगी joule, force newton into displacement, newton into metre. Clear हुआ? वर्क क्या होता है? फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेसमेंट तो जूल इक्वल टू हो जाएगा न्यूटन इंटू मीटर। तो इस जूल की जगह मैं लिख दूँगा न्यूटन इंटू मीटर अपॉन में मीटर क्यूब, ठीक है। मीटर से मीटर हो जाएगा कैंसिल आउट, ये बन जाएगी हमारे पास न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो ये क्लियर हुआ यहाँ पे न्यूटन पर मीटर स्क्वायर कैसे आया? ओके, न्यूटन की जगह मैं लिखूंगा M one L one T minus two, वो यहाँ से भी निकाल सकते हैं आप, डायमेंशन इस फॉर्मूले से भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये समझ में आ गया सबको? ओके, तो अब हम बात करेंगे ऐसी क्वांटिटीज़ की जिनकी डायमेंशन नहीं होती या जिनकी डायमेंशन ज़ीरो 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 होती है और जिनकी यूनिट भी नहीं होती है। तो हम बात करेंगे यूनिटलेस और डायमेंशनलेस क्वांटिटीज़ की। तो जब भी हम कई बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन परफॉर्म करते हैं, एक बात और आप सुन लो कि इस लेक्चर के बाद मैं डायमेंशन वन से लेकर डायमेंशन पार्ट वन से लेकर डायमेंशन पार्ट फोर तक एक टेस्ट रखूँगा। आपको जो लिंक है टेस्ट का वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे और जिससे आपको डायमेंशन में बहुत हेल्प होगी, ठीक है। जैसे आप एग्ज़ाम कंप्लीट करें, परफॉर्म करेंगे गूगल फॉर्म्स में, तो आपको रिजल्ट भी आपको पता लग जाएगा। तो उसमें आपको पता लगेगा कि डायमेंशनलेस क्वांटिटीज़ कौन-कौन सी होती हैं। तो पेपर में क्वेश्चन आता है which of these quantities have dimensionless, ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन आता है। तो आपको याद रखना पड़ेगा कि डायमेंशनलेस क्वांटिटी कौन-कौन सी होती है। एक तो आपने देखा था specific gravity, density of body upon density of water at four degree centigrade, ये भी डायमेंशनलेस होती है, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे एवोगैड्रो नंबर की। एवोगैड्रो नंबर भी एक नंबर है। अब नंबर मैंने आपको बताया था कि जो भी नंबर होता है उसकी कोई डायमेंशन नहीं होती है, तो डायमेंशन हो जाएगी M zero L zero T zero और इसकी यूनिट भी नहीं होगी, it means it's unitless. अब रेनॉल्ड नंबर फिर से क्या आ गया, नंबर, तो नंबर की कोई डायमेंशन नहीं होगी, M zero L zero T zero. The physical quantity which are number, okay, जो फिजिकल क्वांटिटी जो नंबर में होती है वो डायमेंशनलेस और यूनिटलेस होती हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। आपने टेंथ क्लास में पढ़ा था, ये क्या होता है, ratio of speed of light in vacuum to speed of light in other medium. तो speed of light in vacuum, speed of light की यूनिट क्या होती है, metre per second. Speed of light in another medium क्या होता है, मीटर पर सेकेंड। तो मीटर पर सेकेंड से मीटर पर सेकेंड कैंसिल आउट हो जाएगी, तो unitless and dimensionless. Clear हुआ आपको। नेक्स्ट स्ट्रेन हमने पढ़ा हुआ है, चेंज इन लेंथ अपॉन में इनिशियल लेंथ, तो ये भी लेंथ से लेंथ कैंसिल हो जाएगी, मीटर से metre cancel, it means this quantity is dimensionless and unitless. Next trigonometry ratio, जैसे tan theta, cos theta, sine theta. Sine theta क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस, ठीक है, और कॉस थीटा क्या होता है? बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो बेस भी एक लेंथ है मीटर, हाइपोटेनियस भी एक लेंथ है मीटर, तो लेंथ से लेंथ हो जाएगी कैंसिल। अगर आप बात करेंगे टेन थीटा की तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर भी एक लेंथ है और बेस भी एक लेंथ है, तो लेंथ से लेंथ वहाँ भी कैंसिल आउट हो जाएगा और बन जाएगी डायमेंशनलेस एंड यूनिटलेस। तो जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो होते हैं sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta, ये सभी डायमेंशनलेस और यूनिटलेस होते हैं। उसके बाद बात आती है एफिशिएंसी की। तो एफिशिएंसी होती है output energy upon input energy. Output energy की यूनिट भी होगी जूल, इनपुट एनर्जी की यूनिट भी होगी जूल, तो जूल से जूल हो जाएगा कैंसिल और यहाँ पर ये यूनिट बन जाएगी, ये क्वांटिटी बन जाएगी डायमेंशनलेस एंड यूनिटलेस। तो यहाँ पर जितनी भी क्वांटिटी की मैं बात कर रहा हूँ वो सारी डायमेंशनलेस और यूनिटलेस हैं। तो इस लेक्चर को आज यहीं फिनिश करते हैं, कंप्लीट करते हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर्स में आपको मैं, अ, स्टार्ट करवाऊंगा थर्मोडायनेमिक्स क्वांटिटी की डायमेंशन, उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी क्वांटिटीज़ की जो डायमेंशन है वो करेंगे, फिर मैग्नेटिक क्वांटिटीज़ की डायमेंशन हम परफॉर्म करेंगे। तो आज के लेक्चर में केवल इतना ही, बाकी करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए बाय बाय।